जय हिंद। Ms Paint की नौवीं क्लास में आज हम क्रॉप ऑप्शन को जानेंगे। क्रॉप ऑप्शन के साथ साथ हम किसी भी फोटो की साइज को किस प्रकार से कम कर, करेंगे उसको जानेंगे। जैसा कि आप लोग ऑनलाइन फॉर्म फिल करते हैं या ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं तो उसमें क्या होता है कि आपको रिक्वायरमेंट दी जाती है, यानी आपको क्या कहा जाता है कि आपकी फ़ोटो की साइज पाँच के बी से लेकर के पचास के बी तक होना चाहिए, या फिर आपकी फ़ोटो की साइज बीस के बी से लेकर के तीस के बी तक होना चाहिए। तो यानी कि आपको एक लिमिट में बांध दिया जाता है। तो आप उस लिमिट के आधार पर अपने फोटो को कैसे सेट करेंगे, कैसे बनाएंगे, उसको आज हम सीखेंगे। तो देख, जैसे मान लीजिए कुछ वेबसाइटें ऐसी होती हैं जो आपको बना बनाया फोटो खुद देती है। जैसे मान लीजिए आप कोई फोटो है उस वेबसाइट पर अपलोड कर दिए, उस फोटो की साइज को आपका आवश्यकता अनुसार करके दे देता है। लेकिन कभी क्या है कि आपको खुद से बनाना पड़ेगा, तो आप किस प्रकार बनाएंगे उस चीज को आज हम जानेंगे। क्लियर? चलिए ठीक है, आज हम शुरू करते हैं अपने क्लास को। तो हम सबसे पहले अपने पेंट को ओपन करते हैं। हमारा पेंट ओपन हो गया। तो हमने जैसा कि पिछले क्लास में आपको रिसाइज और स्क्रू ऑप्शन के बारे में बताया था, यानी इसकी पहले क्लास में हमने किसको बताया था, रिसाइज एंड स्क्रू ऑप्शन को क्लियर कराया था आपका। यहां से देखिए, तो आज हम क्या करेंगे, इस क्रॉप ऑप्शन के बारे में जानेंगे। उसके बाद हम रिसाइज व स्क्रू ऑप्शन से अपनी फोटो की साइज को यानी केबी को किस प्रकार से कम करेंगे उस चीज को जानेंगे। क्लियर? तो चलिए देखते हैं क्रॉप ऑप्शन क्या होता है। क्रॉप ऑप्शन का शॉर्टकट होता है कंट्रोल शिफ्ट और एक्स। क्रॉप क्या होता है, कंट्रोल शिफ्ट और एक्स। जैसे हम माउस यहाँ पे ले जाते हैं इस क्रॉप ऑप्शन पे, तो यह क्या शो कर रहा है आपका, कंट्रोल शिफ्ट और एक्स। तो अब इससे द्वारा हम करते क्या है, अपने सेलेक्ट किए गए इमेज को या चित्र को हम यहाँ से क्रॉप करते हैं, अर्थात काटते हैं। अर्थात जितने हम फोटो को, जो हमारा इमेज है, जितने भाग को हम सेलेक्ट किए रहेंगे क्रॉप करेंगे, तो जो हमारा सेलेक्ट भाग है वही बचा रहेगा, साइड वाला भाग क्या हो जाएगा, हट करके समाप्त, यानी कट करके समाप्त हो जाएगा। जैसे हम कोई एग्जाम्पल लेते हैं, हम यहाँ से मान लीजिए कोई फोटो उठाते हैं, फाइल पर जाते हैं, यहाँ से मान लीजिए हमारे पास कोई इमेज है, यहाँ से कोई सेव रिसेंटली मान देखते हैं कोई इमेज है, हाँ देखिए मान लीजिए एक फोटो है हमारा। क्लियर? अभी इस फोटो की साइज को हम क्या करते हैं, छोटा करते हैं। तो उसके लिए हम कहाँ चले जाएंगे, रिसाइज पर। तो रिसाइज में चले जाएंगे। अब मान लीजिए सौ सौ पिक्सल, यानी कि हमारा जो परसेंटेज कितना था, सौ परसेंट यहाँ पे हॉरिजॉन्टल और सौ परसेंट हमारा वर्टिकल। इन दोनों को मान लीजिए हमको करना है पचास पचास परसेंट का। ठीक, अब हम यहाँ से क्या कर देते हैं, इसको यहाँ से ओके कर देते हैं। जैसे इसको ओके करेंगे तो इस फोटो की साइज क्या हो जाएगी, यानी जो हमारा फोटो है वो पचास पचास परसेंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। देखिए यहाँ से ओके कर दें, यहाँ से देखिए कुछ कम हुआ आपका। और इसको छोटा करना है तब क्या करेंगे, फिर हम किस ऑप्शन पर चले जाएंगे, रिसाइज ऑप्शन पर चले जाएंगे। अब रिसाइज ऑप्शन पर जाने के बाद फिर इसकी साइज को क्या करते हैं, और कम कर देते हैं। मान लीजिए इसकी साइज को हम फिर पचास पचास कर देते हैं यहाँ से।
ठीक, अब फोटो की साइज क्या हो गई, काफी छोटी हो गई। अब हमको क्या करना, हम मान लीजिए इतने भाग को काट कर हमको क्या करना है, ये जो भाग हमारा है उस भाग को क्या करना है, निकाल देना है, यानी कि उसे क्रॉप कर देना है। तो अब हम क्या करेंगे, हमने कहा था ना कि क्रॉप ऑप्शन से हम क्या कर सेलेक्ट किए गए इमेज को क्रॉप करते हैं। तो हम सबसे पहले इमेज को क्या करते हैं, यहाँ से सेलेक्ट करते हैं। आप लोगों को पिछले क्लासेस में हम सेलेक्ट करना बताए थे। तो हम मान लीजिए इसको क्या करते हैं, यहाँ से सेलेक्ट कर देते हैं ऐसे। अब सेलेक्ट करने के बाद हम कहाँ क्लिक करेंगे, क्रॉप पे। यह फोटो क्या हो गया आपका, क्रॉप हो गया ना। यानी किसी भी इमेज को यहाँ से सेलेक्ट करके हम क्या कर सकते हैं, उसको क्रॉप कर सकते हैं। फिर से इसको सेलेक्ट कर लीजिए मान लीजिए, और फिर से सेलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से क्रॉप कर देते हैं। या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और एक्स दबाते हैं, यानी कि हम क्या करते हैं, यहाँ पे कंट्रोल दबाया, इमेज को थोड़ा सा इधर कर देते हैं आपको दिखाई दे बढ़िया से। तो हमने क्या किया, यहाँ पे कंट्रोल दबाया, शिफ्ट दबाया और क्या कर दिया, इसका शॉर्टकट एक्स लगा दिया, ठीक ना। जैसे इन तीनों की को हमने प्रेस किया, देखिए हमारा इमेज क्या हो गया, कट करके छोटा हो गया। तो इस प्रकार से यानी क्रॉप ऑप्शन के द्वारा अपने सेलेक्ट किए गए इमेज को हम क्या कर सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं। ठीक, आगे देखते हैं जस्ट यहाँ पे अब हम थोड़ा सा इसकी साइज को और बड़ा करते हैं। देखिए तो ये हमारा क्रॉप क्लियर हो गया ना कि सेलेक्ट किए गए इमेज को यहाँ से हम क्या करते हैं, क्रॉप कर लेते हैं। लेकिन अब क्या होता है कि क्रॉप तो हमको समझ में आ गया, लेकिन अब क्या करना है, किसी फोटो को आपको बनाना है अपने आवश्यकता अनुसार। यानी कि जैसे मान लीजिए हम एक वेबसाइट ओपन करते हैं, मान लीजिए आपको ट्रिपल सी का फॉर्म फिल करना है, क्या करना है आपको, ट्रिपल सी का फॉर्म फिल करना है। तो हम चलिए देखते हैं कि पहले इस ट्रिपल सी फॉर्म में हमारे फोटो की साइज क्या हो रही है, इस यानी कि क्या रिक्वायरमेंट इसको मांग रहा है, ठीक ना। तो हम मान लीजिए कि यहाँ से अपनी वेबसाइट ओपन करते हैं, गूगल क्रोम खोल लिया, क्रोम में गूगल हमारा ओपन हो गया मान लीजिए। तो गूगल पे हम यहाँ पे जाएंगे और टाइप कर देंगे, एक वेबसाइट है स्टूडेंट नीलेट डॉट जी यानी ट्रिपल सी की वेबसाइट है, जहाँ से अपने क्या कर सकते हैं आप ऑनलाइन ट्रिपल सी का फॉर्म भर सकते हैं। तो इसमें हमने क्लिक किया तो ये हमारी वेबसाइट क्या हो गई, ओपन हो गई। अब उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं। यहाँ ये वाला हमारा जो ऑप्शन दिया सबसे पहला, यानी कि जैसे हमारा पेज ओपन हो रहा है तो उसके जस्ट पहले यहाँ पे खुल रहा है ना student dot nilit dot G O V dot in, यहाँ पे शो कर रहा है। हम इस पर क्या कर देंगे, क्लिक कर देंगे यहाँ से, ठीक। जब इस पर क्लिक करेंगे तो इस फॉर्म का यानी कि जो होता है हमारे वेबसाइट का होम पेज, यानी क्या होता है, जैसे कि किसी वेबसाइट का जब पहला पेज होता है ना, क्या बोलते हैं उसको, होम पेज बोलते हैं। तो इसका ये पहला पेज आपका क्या हो गया, ओपन हो गया। इसमें इसका कुछ क्या है इंपॉर्टेंट करके कुछ नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन आपको दे रहा है यहाँ पे, यानी कि हमारा एग्जाम कब हुआ है, वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे शो कराता है। तो अभी इस नोटिफिकेशन को आवश्यकता अनुसार अगर मान लीजिए पढ़ना हो तो पढ़ लीजिए, अदरवाइज इसको क्या करिए यहाँ से क्लोज कर दीजिए, हमारा कट गया। अब हम चले आते हैं इस वेबसाइट पर, ठीक ना।
तो यहाँ पे देखिए इस साइड में यहाँ पे दिया है अप्लाई ऑनलाइन, कहाँ दिया आपका, यहाँ पे, ठीक ना। इसको जूम करके दिखा रहे हैं थोड़ा आपको। यहाँ पे क्या दिया आपका, अप्लाई ऑनलाइन। हमको मान लीजिए ट्रिपल सी का क्या करना है, फॉर्म फिल करना है, तो हम कहाँ क्लिक कर देंगे इसमें, यहाँ से अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कर देंगे, ठीक। अब देखिए इसका पहला ये वाला पेज आपको ओपन हो गया। अप्लाई ऑनलाइन क्लिक करते क्या हो, इसका पेज आपका ओपन हो गया, ठीक। यहाँ पे देखिए क्या क्या दे रहा है आपका, आपको कई जितने आपका नीलेट जितना कोर्स आपको देता है, यानी जितना कोर्स करा, कराता है उसका यहाँ पे दे दिया गया है। तो इसमें हमको किसका फॉर्म फिल करना है, ट्रिपल सी का फॉर्म फिल करना है, ठीक ना। किसका फॉर्म करना है, ट्रिपल सी। तो हम कहाँ चले जाएंगे, यहाँ से ट्रिपल सी वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे। यहाँ पे देखिए लिखा ना आपका कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट्स, तो हम इस पर जाकर क्या कर देते हैं, क्लिक कर देते हैं, यानी हम ट्रिपल सी वाले ऑप्शन पे जाकर के यहाँ से क्लिक करते हैं, ठीक। अब हमको क्या, जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो इसका कुछ नियम और शर्त या जो भी कुछ है, इसकी रिक्वायरमेंट या जो भी कुछ उसके बारे में बताया गया आपको, ठीक ना। यानी इसका रूल और रेगुलेशन आपको पीडीएफ में दे दिया जाएगा, कैसे आप कैसे कैसे क्या करना, जो भी चीज़ आपको वहाँ पे थंब वम सब भरने का आपको फॉर्म का एक प्रकार से पीडीएफ पूरा जारी कर देता है, ठीक ना। अब उसके बाद क्या करते हैं, मान लीजिए हमने इसको पढ़ लिया, ठीक। अब पढ़ने के बाद हम नीचे की तरफ आते हैं, यानी ये कह रहा है कि आप हमारे चौदह पेज के पीडीएफ को जब पढ़ लिया तो उसके बाद क्या करिए, यहाँ पर उसको हमको डिक्लेरेशन दीजिए कि हमने इसको पढ़ लिया है, यानी घोषणा हमारी स्वीकार है, यानी जिसका जो कथन है, इसका जो रिक्वायरमेंट है या इसका रूल रेगुलेशन है उसको हमको पालन करना है, उसे आधार पर हमको काम करना है। तो क्या करिए, इसको हमने क्या करिए, इस छोटे से चेक बॉक्स को चेक करते हैं। उसके बाद फिर कहाँ क्लिक करेंगे, ये देखिए, उसके बाद यहाँ पे आपको आता है I agree and proceed, मतलब कि हमारे इस मैं सहमत हूँ और आगे के कार्य क्या किया जाए, जारी किया जाए, तो मैं वहां पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक। अब जैसे क्लिक करेंगे ट्रिपल सी का फॉर्म आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो ट्रिपल सी फॉर्म में आप देखेंगे यहाँ से, यानी पूछ रहा है कि जो आपका पंजी रजिस्ट्रेशन का डिटेल दे रहा है या पंजीकरण के विवरण, यानी कि विवरण मतलब जैसे कि आपने आपको कुछ रिक्वायरमेंट पूछ रहा है, जैसे मान कि क्या आपने कभी परीक्षा के लिए आवेदन किया है या पहली बार कर रहे हैं, इन सब चीज़ों को आपको यहाँ देगा, ठीक। तो जिस दिन हम इसका फॉर्म भरना बताएंगे उसको बताएंगे, लेकिन अभी हमको आज को क्या सीखना है, आपको अभी ऑनलाइन फॉर्म भरते समय फोटो को सेट करना सीखना है कि हमारा फोटो कैसे अपलोड होना चाहिए। तो अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको दे दिया क्या है, फोटो अपलोड करें। ऑप्शन क्या दे रहा है आपको, फोटो अपलोड करें, अर्थात जो हम फोटो इसका है उसको किस प्रकार से अपलोड करें उसके बारे में दे रहा है यहाँ पे। अब क्या कह रहा है आपका कि आपका इमेज जो होना चाहिए, ओनली लिखा है ना, केवल जेपीईजी में होना चाहिए, है ना, या फिर जेपीजी में होना चाहिए, और उसकी साइज क्या होनी चाहिए, पाँच के बी से लेकर के पचास के बी तक होना चाहिए। और उसके बाद उसकी चौड़ाई यानी विथ और क्या है हाइट यानी 132 से लेकर 170 तक होना चाहिए। और उसके बाद इसका डीपीआई यानी डीपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, डॉट्स पर इंच, यानी इसका डीपीआई होना चाहिए छियानवे से लेकर के 300 डीपीआई तक आपका होना चाहिए, ठीक। तो ये सब रिक्वायरमेंट यानी कोई फॉर्म आप फिल करेंगे तो आपको पहले रिक्वायरमेंट दी जाएगी। तो आज हम सीखते हैं इसकी फोटो की साइज को कैसे कम किया जाएगा, यानी जो हमारा पाँच केबी से लेकर पचास केबी तक है इसकी साइज को हम किस प्रकार से कम करेंगे, वो भी अपने छोटे से प्रोग्राम Ms Paint के द्वारा कैसे कम करेंगे, इस चीज को आज हम सीखेंगे। क्लियर? चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले मान लीजिए इस वेबसाइट को हम क्या करते हैं, क्लोज करते हैं। इसकी रिक्वायरमेंट है पाँच केबी से लेकर के पचास केबी तक। तो मान लीजिए हमने क्या किया, इस वेबसाइट को भी मान लो मिनिमाइज कर दिया ताकि आपको आवश्यकता पड़े तो आपको देख सकें कि इसको क्या पूछ देख सकें इसकी रिक्वायरमेंट कितनी है, पाँच केबी से लेकर के पचास केबी तक है, ठीक ना। चलिए क्लियर हो गया आपका यहाँ तक। <clears throat> देखिए पाँच केबी से लेकर के पचास केबी, केबी का फुल फॉर्म क्या होता है, किलोबाइट्स, ठीक ना। आगे देखते हैं, अब हम अपने पेंट में चलते हैं। ये विंडो हमारी मिनिमाइज कर दिया। अब हम अपने पेंट को क्या करते हैं, ओपन करते हैं, ठीक। अब पेंट हमने ओपन कर दिया ना, हमने आपको इसके जस्ट पहले क्या पढ़ाया था, क्रॉप। तो क्रॉप में आपको हमने ये भी बताया था कि क्रॉप ऑप्शन के द्वारा हम यानी जो हम क्रॉप करते हैं किसी सेलेक्ट किए फोटो को काट कर निकाल लेते हैं। तो अब क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए हम एक फोटो लेते हैं जिसकी जिसकी साइज हमको बनानी है, ठीक, यानी कि वो फोटो सेलेक्ट करेंगे जिस पे हमको क्या करना है, जिसका फोटो बनाना है अब के बी में। तो सबसे पहले मान लीजिए हमारे देखते हैं हमारे कंप्यूटर में कोई फोटो तो है, दिस पीसी, यहाँ पे तो पेन ड्राइव लगी है, यहाँ पे हमारा है इमेज और फोटो, ठीक। हम इसमें से क्या करते हैं, उस फोटो को सेलेक्ट करते हैं जिसकी साइज थोड़ी सी बड़ी है। मान लीजिए कोई फोटो ले लेते हैं यहाँ से, चलिए मान लीजिए एक फोटो हमने ले लिया यहाँ से, ठीक, हमने एक फोटो ले लिया यहाँ पे। अब ये फोटो क्या कह रहा है, इस फोटो की साइज क्या है, एक दशमलव नौ पाँच एम बी है। यानी इस फोटो की साइज क्या है, आप देख रहे हैं ना कि इस फोटो की साइज क्या हो रही है, एक दशमलव नौ पाँच एम बी, क्लियर। तो अब इस फोटो को, अब इसका जो है डायमेंशन, जो भी डायमेंशन से दे रहा है आपका ना, वो क्या कर रहा है, दो सौ अस्सी गुणे चार, नहीं नहीं, दो हजार अस्सी गुणे चार हजार छह सौ आठ है, क्लियर। तो अब क्या है कि ये फोटो कब इसको टेक को किया गया, सब जेपीजी में है, इसका कब खींचा गया, वो सब चीजें डिटेल आपको यहाँ पे शो करा रहा है। तो अब मान लीजिए इस फोटो की साइज को अगर आपको ना शो करे तो आप कैसे देखेंगे मालूम है? अगर मान लीजिए किसी फोटो की साइज को चेक करना है तो यहाँ पे जाएंगे, इसको आपको शो कराएगा, ठीक ना। जैसे आप यहाँ चले गए इस फोटो पर तो माउस कर्सर लेके जाएंगे, तुरंत क्या करेगा, यहाँ पे शो करेगा। अगर मान लीजिए यहाँ पर नहीं शो करता तब क्या करेंगे, ठीक, तब उस इमेज पर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे और उसकी प्रॉपर्टी पर चले जाएंगे, ठीक ना। अब देखिए यहाँ पर जब प्रॉपर्टी पे जाएंगे तो उसको यहाँ से आपका शो करके दिखाएगा, क्लियर ना, कि आपको यहाँ देखो कितना कितनी बाइट्स इसकी साइज बनाई गई, कितना डिस्क ले रहा, सब यहाँ पे शो करेगा। यानी किसी फोटो की साइज को देखना है तो क्या करेंगे, उस फोटो पर या तो माउस लेके जाएंगे तब आपका साइज शो करेगा, या फिर आप क्या करिएगा, यानी माउस इस पर हम ले जा रहे हैं यहाँ पे जैसे ना, तो इस फोटो की साइज हमको शो कर रहा है, यानी साइज आपकी क्या है उसको ये बता रहा है, ठीक। लेकिन अगर नहीं शो कर रहा है, मान लीजिए बाय the way आप आपके सिस्टम में ना शो करे, तब क्या करेंगे आप, तब क्या करेंगे, इस फोटो पर राइट क्लिक करेंगे। यानी फोटो पर राइट क्लिक का मतलब है इधर वाली बटन को आप क्या करेंगे, प्रेस करेंगे। यानी जैसे ना आपका ये क्लिक है, आपका लेफ्ट क्लिक या राइट क्लिक है ना, देखिए लेफ्ट क्लिक और आपका राइट क्लिक। तो राइट क्लिक जब क्लिक करेंगे तो इस फोटो की साइज हमारी, जैसे मान लीजिए यहाँ पर हम पहुंचे हैं, यहाँ पे राइट क्लिक कर रहे हैं तो इस फोटो की साइज हमको शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे चले जाएंगे प्रॉपर्टीज पे, तो यहाँ पे प्रॉपर्टीज पर जब जाएंगे तो आपकी फोटो की साइज यहाँ पर शो करेगा। अब मान लीजिए हमको क्या करना है, इस फोटो की साइज, यानी इस फोटो की साइज जो हमारी है एक दशमलव नौ पाँच एम बी का है, यानी कि लगभग दो एम बी तक का है, इसको केबी में कन्वर्ट करना है, यानी इसकी साइज को क्या करना है, कम करना है। तो सबसे पहले इस फोटो को हम बनाते हैं अपने फॉर्म को भरने लायक। तो हम इस पर राइट क्लिक करके कहाँ चले आ जाएंगे, इसमें एक ऑप्शन देता है ओपन विथ, यानी क्या करेंगे, इस फोटो पर राइट क्लिक करेंगे और आ जाएंगे ओपन विथ पर, है ना। ओपन विथ पर क्लिक करेंगे तो पूछ रहा है कि इसको पेंट से ओपन करना है, किससे ओपन करना है। तो हमको मान लीजिए पेंट ही सीख रहे हैं तो पेंट को ओपन करेंगे, तो हम यहाँ पे आ जाएंगे पेंट ऑप्शन पे। जब पेंट ऑप्शन पे आकर क्या कर देंगे, यहाँ से ओके कर देंगे। तो अब यह फोटो क्या हो गया हमारा, Ms Paint में क्या हो गया, ओपन हो गया। क्लियर। अब Ms Paint में काफी बड़ा आपका शो कर रहा है यहाँ से ना, देखिए फोटो क्या कर रहा है, काफी बड़ा शो कर रहा है। तो सबसे पहले इस फोटो को अपने आवश्यकता अनुसार हम क्रॉप करते हैं, ठीक ना। क्रॉप करना आपको सिखाया ना कि सबसे पहले क्या करेंगे, फोटो को अपने आवश्यकता अनुसार क्रॉप कर लेंगे। तो मान लीजिए इसका जूम आउट थोड़ा सा कम कर लेते हैं। अब यहाँ से हमको क्रॉप करने में क्या हो जाएगा, थोड़ा सा दिखाई देगा और आसानी हो जाएगी। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से उठाएंगे सेलेक्ट ऑप्शन और इस फोटो को अपने आवश्यकता अनुसार क्या कर लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक। सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ से क्या करते हैं, इसको क्रॉप कर देते हैं। फोटो कट कर छोटा हो गया। अब इसको क्या कर देते हैं, कंट्रोल एफ करेंगे तो हमारा फोटो क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। अब देखिए जब इसको हम सेव करते हैं तब इस फोटो की साइज क्या रहती है, मान लो सेव करके इसको क्लोज कर दिया। अब देखिए अब इस समय इसकी फोटो साइज क्या है।
अब इस समय हमारी इस फोटो की साइज है सात सौ बानवे के बी। कितना साइज का फोटो है? सात सौ बानवे के बी। देखिए यहाँ पे, अच्छा देखो है ना आपका, यानी अब आपकी फोटो की साइज थोड़ा सा कम हुआ ना, सात सौ बानवे के बी। हमको कितना सेट करना है? पचास के बी के अंदर तक लाना है। कितना लाना है? पचास के बी के अंदर तक लाना है। और फिर फिर क्या करेंगे इसको यहाँ से मान लीजिए अभी तो हमने क्रॉप किया तब इसकी साइज कुछ कम हुई, लेकिन अब की बार हमको क्या करना है, इसको पचास के बी से कम लाना था। हम आ जाएंगे ओपन विथ पे और जाएंगे पेंट पे और इसे क्या कर लेंगे, यहाँ से ओके कर लेंगे। तो यह फोटो आपका ओपन हो गया। अब इसकी साइज को कम करिए, यहाँ से आ जाइए रिसाइज एंड स्क्रू ऑप्शन पे, हमने आपको पढ़ाया था ना रिसाइज एंड स्क्रू ऑप्शन, यही है ना आपका, इस पर हम क्लिक करेंगे तो इसका ऐसे ऑप्शन हो गया। अब हम आ जाते हैं पिक्सल पर, यानी पिक्सल में क्या करेंगे, उसको कम करते हैं। मान लीजिए यह अभी एक सौ पचासी पिक्सल पे है, तो हम इसको कम करके क्या करते हैं, एक सौ सत्तर गुणे मान लीजिए एक सौ तीस कर देते हैं, ठीक। और उसके बाद अब क्या करते हैं, इसको यहां से ओके कर देते हैं। अब देखेंगे फोटो की साइज काफी छोटी हो गई है, ठीक ना, यानी फोटो की साइज हमारी क्या हो गई है, बहुत ज्यादा छोटी हो गई थी यहाँ पे, यानी कि आपको यहाँ पे बहुत ज्यादा छोटा शो कर रहा है ना। इसको कंट्रोल एस से क्या कर दीजिए, सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद इसको क्या करिए, यहाँ से क्लोज कर दीजिए, यानी पेंट को अपने बंद कर दीजिए, ठीक। अब बंद करने के बाद इसको अपने कंप्यूटर के बार रिफ्रेश मार दीजिए डेस्कटॉप पे। अब इस फोटो को एक बार प्रॉपर्टी चेक करना, ये फोटो हमारा है ना, इस पर हम राइट क्लिक किया और इसकी प्रॉपर्टी चेक करते हैं। अब ये फोटो कहाँ तक आ गया, सत्रह दशमलव एक के बी तक आ गया। बहुत देखिए ना, बहुत आसानी से हमारा फोटो क्या हो गया, बहुत आसानी से कम हुआ। देखिए क्या हो गया, सत्रह दशमलव एक के बी। और जबकि फोटो क्या था, एक दशमलव नौ छह एम बी था ना, या नौ पाँच या नौ छह ऐसे कुछ था, एम बी था ना। लेकिन अब क्या हो गया, यहाँ पर फोटो की साइज हमारी क्या हो गई, कम हो गई, किसमें आ गई, सत्रह दशमलव एक के बी तक आ गई, ठीक ना। अब हमारी फॉर्म की रिक्वायरमेंट क्या थी, इसको बता देख लेते हैं आप लोग। फॉर्म की रिक्वायरमेंट थी हमारी कि पांच से लेकर के बीस के बी तक, नहीं नहीं यहाँ पे फोटो का पांच से लेकर पचास के बी तक, ठीक ना। क्या था इसका रिक्वायरमेंट, पांच के बी से लेकर के पचास के बी तक, यहाँ ना पांच के बी से लेकर पचास के बी तक। लेकिन हमने कितना बना दिया इसको, सत्रह दशमलव कुछ के बी का इसको बना दिया। तो इस तरह से हम किसी भी फोटो को कम कर सकते हैं, कि कितना बड़ा फोटो क्यों ना हो, ठीक ना।
कितना बड़ा फोटो क्यों ना उसकी केबी को हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से कम कर सकते हैं। अगर मान लीजिए इसकी केबी को हमको बढ़ाना है, क्या करना है, इसको केबी को बड़ा कर देना है। अभी इसकी केबी हमारे शो कर रही है, मान लीजिए यहाँ से यहाँ जाते राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पर जा रहे हैं, तो इसकी केबी अभी हमारी क्या बहुत अधिक शो कर रही है, कम शो कर रही है ना आपका, यानी सत्रह दशमलव एक केबी शो कर रही है। अब इसकी केबी हमको बढ़ाकर मान लीजिए कितना कर देना है, मतलब इसको जितना बढ़ा उतना बढ़ा सकते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पहुंचते हैं, राइट क्लिक करते हैं, ओपन विथ पेंट पर आ जाते हैं और ओके कर देते हैं। अब ओके करने के बाद फिर वही ऑप्शन का हम फॉलो ऑप्शन करेंगे, यानी चले जाएंगे आपका रिसाइज एंड स्क्रू ऑप्शन पे। अब आ जाएंगे पिक्सल पर, ठीक ना। अब इसको हम बढ़ा देते हैं, इन दोनों को कर देते हैं पाँच पाँच हजार, ठीक ना। ठीक, देखते हैं कहाँ तक बढ़ता है ये। ओके कर दिए यहाँ से, ठीक। अब इसको हम क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया ना, अब इसको हम कर देते हैं सेव, कंट्रोल एस। अब सेव करने के बाद अपने पेंट को क्या करते हैं, क्लोज करते हैं। अब इसको रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करने के बाद अब इस फोटो की साइज को देखते हैं। यहाँ पे जाते हैं, राइट क्लिक करते हैं, प्रॉपर्टी पे चले जाते हैं, ठीक ना। इस फोटो की साइज कितना हो गई, एक दशमलव चार पाँच एम बी। अब तक क्या थी ये, केबी में थी ना, तो अब किसमें चली गई ये, एमबी में। तो आपको समझ में आ गया कि किसी फोटो की साइज को यहां से कम या ज्यादा कर सकते हैं। अगर मान लीजिए हम कोई दूसरा फोटो उठाते हैं, इस फोटो को डिलीट करते हैं, फिर हम चले जाते हैं अपने कंप्यूटर में कोई दूसरा, कहेंगे सर आप एक ही फोटो समझा रहे हैं, अब हमको दूसरा फोटो उठा लेते हैं, ठीक। आते हैं इमेज और फोटो। अब की बार हम कोई कोई ऐसा फोटो उठाएं कि जिसमें क्या हो, मतलब कि ज़्यादा उस वो ज़्यादा हाई पावर। देखिए ये भी एक प्रकार का फोटो है ना, मान लीजिए हमारे पेंट का, यानी हमारा फोटो ये है ना, आपका फोटो दिखाई दे रहा है आपको। तो अब क्या करना, जैसे मान लीजिए इस फोटो की पहले साइज देखते हैं, पहले इस फोटो को हम डेस्कटॉप पर लाते हैं, ठीक ना। फोटो कहाँ लाएंगे इसको, डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे लाने के लिए क्या करेंगे, या तो वहां से कॉपी करके लिखते चले आएंगे, या तो फिर डायरेक्ट खींच देंगे पकड़ के, है ना। मान लीजिए फोटो है हमारा, इसको यहाँ पर ड्रैग किया, उसको यहाँ पर ला करके क्या कर दिया, ड्रॉप कर दिया, यानी छोड़ दिया, ठीक। अब इस विंडो को मिनिमाइज किया, फोटो नहीं आया क्या, ओ चलो फिर देखते हैं काहे नहीं आया बाबू। आप देखो यहाँ से आगे यहाँ पे ना, इसको मिनिमाइज किया, अब यहाँ पे आ गया, देखिए यहाँ पे हमारा फोटो आ गया, क्लियर ना, यहाँ फोटो दिखाई दे रहा है ना आपका। अब हम क्या करते हैं, मान लीजिए इस फोटो को कोई नाम डालना चाहते हैं, तो मान लीजिए नाम डाल दिया यहाँ से।
सेल्फी मान लो करके, सेल्फी मान लो, सेल्फ वन डाल दिया, समझिए सेल्फी वन है, सेल्फी टू करके। अब हम क्या करते हैं, इस फोटो की साइज देखते हैं। तो फोटो की साइज हमारी यहाँ पे है, देखिए यहाँ से कहाँ गए भाई, इतना बड़ा डिस्प्ले है कि खोज तो देखिए। अब इस फोटो की साइज क्या है, तीन दशमलव आठ आठ एम बी, यानी कि राइट क्लिक करके भी देख सकते हैं, इसकी प्रॉपर्टी चेक करिए। ये क्या शो कर रहा है कि यह फोटो जो है कितना है, यहाँ पे देखिए साइज लिखा है ना, यहाँ पे दिखा रहा है तीन दशमलव आठ आठ एम बी, ठीक ना। अभी ये फोटो किसमें है, एम बी में है। अब हम क्या करते हैं, इसकी फोटो की साइज को कम करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि यह फोटो हमारा क्रॉप भी ना हो लेकिन इसकी साइज भी क्या हो जाए, कम हो जाए। तो इसको हम क्या करेंगे, पहले तुरंत राइट क्लिक करके पेंट में ओपन करते हैं। यहाँ पे जाते हैं राइट क्लिक करके, अब उसके बाद हम चले जाएंगे ओपन विथ और आ जाएंगे पेंट पर। ओके कर दिया। अब क्या करते हैं, यह फोटो है हमारा, इसकी साइज यानी हम आ जाते हैं रिसाइज एंड स्क्रू ऑप्शन पे और आ जाएंगे यहाँ पे पिक्सल पर, ठीक ना। अब इसकी पिक्सल को हम क्या करते हैं, कम कर देते हैं। मान लीजिए तो दो दो सौ पिक्सल कर देते हैं अभी इसको, या 320 और यहाँ पे कर देते हैं 180, मान लो कुछ भी सेट करिए और क्या करिए उसको यहाँ से ओके। अब फोटो की साइज क्या हो गई, काफ़ी छोटी हो गई ना। इसको हम सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद अपने इस पेंट की विंडो क्या करते हैं, मिनिमाइज कर देते हैं। एक बार डेस्कटॉप पे रिफ्रेश मारेंगे। अब इसकी साइज देखिए, यानी ये जो क्या थे तीन दशमलव कुछ थे एमबी में, अभी आ गए आपके देखिए ये केबी में। यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, देखिए इक्यावन दशमलव एक केबी का है ना। यानी अगर ट्रिपल सी फॉर्म भरेंगे तो ये, ये, ये जो है अपलोड नहीं करेगा। कहाँ है, क्योंकि ये पचास केबी से ऊपर है। लेकिन कहाँ तीन दशमलव आठ आठ एम बी था और कहाँ आ गया इक्यावन दशमलव एक के बी में। और छोटा करना है तो क्या करेंगे, इसी फोटो पर जाएंगे, यहाँ पे चले जाएं, इसी फोटो पर राइट क्लिक करेंगे और कहाँ जाएंगे, प्रॉपर्टीज पर, या फिर नहीं, राइट क्लिक करके ओपन विथ करके आ जाएंगे हम पेंट पर। ठीक, हम पेंट से यहाँ से पेंट सेलेक्ट करके क्या कर देंगे, इसको यहाँ से ओके कर देंगे, ये हमारा ओपन हो जाएगा। अभी ये अभी ये इक्यानवे दस इक्यावन दशमलव एक के बी का था और इसको और छोटा करना है तो रिसाइज एंड स्क्रू ऑप्शन पर आ जाएंगे। यहाँ पे लिया ना इसका ऑप्शन यहाँ पे छोटा सा, ठीक, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद अब पिक्सल में आकर के अब इसको हम क्या करते हैं, एक 332 किए थे, 320 किए थे ना, इसको हम कर देते हैं 180।
या 180। अब देखिए यहाँ पे दोनों भाग रहा है ना, तो यहाँ से क्या है, इसको ये जो है आपका मेंटेन एस्पेक्ट एट रेटियो को अनचेक मार के या फिर इसकी साइज को मान लीजिए 132 कर देते हैं, या फिर 170 या 172 132 कर दीजिए। इसको करिए 172 और यहाँ पे कर दीजिए 100। जो आपका फॉर्म भरते हैं डायमेंशन देता है ना, तो यहीं से उसका डायमेंशन कम कर लेंगे आप। और उसके बाद यहाँ से क्या करिए, इसको यहाँ से ओके, ठीक। अब इसको भी क्या करें, कंट्रोल एस से सेव कर लेंगे। अब इसकी विंडो को क्या करेंगे, मिनिमाइज कर देंगे और बाद उसके बाद डेस्कटॉप पर रिफ्रेश मार देंगे। अब देखिए इसकी साइज क्या हो गई, अब इसकी साइज हो गई 28 के बी। कहाँ ये 3.88 एम बी में थे, अब इनकी औकात क्या हो गई, यानी कितना छोटा हो गया आपका, 28 के बी तक। इसी प्रकार से किसी भी फोटो को हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, क्रॉप करके या उनके पर उस उनके जो है उसमें जा करके इस क्या है, इसमें कहाँ जाते थे हमका, रिसाइज एंड स्क्रू ऑप्शन में जा करके उनके परसेंटेज से कम कर सकते हैं। यानी कि हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से जो भी ऑप्शन है उसको सेट कर सकते हैं। तो हम समझते हैं कि आपको यह, ये दोनों टॉपिक क्लियर हो गया, आपका रिसाइज एंड स्क्रू ऑप्शन समझ में आ गया और आपको क्रॉप समझ में आ गया, ठीक है। चलिए अब हम पेंट के अगले क्लास में देखेंगे। हमने इसके पहले हमने क्या क्या पढ़ा, रिसाइज, क्रॉप पढ़ा। अब उसके बाद आगे हम पढ़ेंगे क्लिपबोर्ड ब्लॉक, ठीक ना, इसके अगली वीडियो में पढ़ेंगे। जय हिंद।